कल यहाँ सत्संग हुआ और सत्संग के बाद भगदड़ मची। भगदड़ ऐसी मची कि कईयों को अपनी जान गंवानी पड़ी। इस वक्त News eighteen टीम फुलरई के उसी जगह में खड़ी है। आप देख सकते हैं कि भगदड़ किस प्रकार मची कि देखिए चप्पलें यहाँ साफ देखी जा सकती है। देखिए चप्पलें, स्लीपर्स हैं, सब महिलाओं की मैक्सिमम बात देखी जा सकती हैं। ये महिलाओं के स्लीपर्स हैं। और जहां तक नजर जा रही है, देखिए कट शूज की बात करें या जहां तक हम कैमरे की नजर दिखाना चाहते हैं कि लोग किस तरह भगदड़ मची और भगदड़ में कैसे कैसे लोगों को अपनी चप्पलें, किसी को सामान, किसी को रुमाल, किसी का देखिए वो पर्स एक छोटा पड़ा हुआ है। और देखिए मैं वो दिखाना चाहूंगा, पानी की बोतल से लेके घर का आया हुआ नाश्ता जो अपने साथ लोग लेके चले थे, देखिए नाश्ते में भी इसमें चिप्स के पैकेट पड़े हैं। और ये मैं दिखाना चाहूंगा, देखिए चिप्स का पैकेट पड़ा है, इसके अंदर सामान पड़ा है खाने का, देखिए पूड़ी का डब्बा पड़ा है क्योंकि बारिश से अब पूरी तरीके से बेकार हो चुका है। और ये मोमिया, पन्नी, लोगों के बच्चों तक की चप्पलें देखिए जिस प्रकार से बाबा के इस कार्यक्रम में धूल लेने के चक्कर, उनके चरणों की धूल लेने के चक्कर में स्टैम्पेड हुआ और महिलाएं एक दूसरे को थे, उनके साथ बच्चे, छोटे छोटे बच्चे देखे, मासूम बच्चों की चप्पलें तक देखिए, क्योंकि जो आयोजकों ने इसको यहाँ कराया था उन्होंने जो परमिशन ली थी वो क्या ली वो तो जांच का विषय है। मगर जिस प्रकार से इस धूल को लेने के चक्कर में या इस धूल को लेने के चक्कर में एक भगदड़ मची, इसके निशान आज भी और अभी भी यहाँ मौजूद हैं। हालांकि पूरी रात भर अधिकारियों ने यहाँ जांच की है और सुबह तक जांच चली है। अब जांच जब रिपोर्ट आएगी तब जाके पता चलेगा क्या है, मगर ये मंजर इस बात को बता रहा है कि मंजर कैसा रहा होगा और बाबा की इस धूल की भूल ने इतने बड़े हादसे को अंजाम दिया। जो एक एक करके एविडेंसेस को इकट्ठा कर रहे हैं। इतनी बारिश है क्योंकि रात भर बारिश हुई है, कीचड़ है, उसके बाद पुलिस के जवान कैसे एक एक करके एविडेंस ला रहे हैं कि स्लीपर्स हैं, कुछ के सामान है, उनको उठा के इस लोडर के माध्यम से भेजने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। और आप देख सकते हैं कि ये ये सब वो पुलिसकर्मी हैं, उनसे हम बात करने का प्रयास करेंगे कि ये जो टीम यहाँ लगी है या टीम के लोग मौजूद हैं, पुलिस के वो जवान मौजूद हैं जो अपनी ड्यूटीज को पूरा यहाँ कर रहे हैं और एविडेंसेस पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे कलेक्ट कर रहे हैं। जबकि देखिए कितना कीचड़ है, उसके बाद एक एक करके कैसे कांस्टेबल सर या एस आई जो यहाँ डिप्लॉय किए गए अपना कैसे चीजों को करते आ रहे हैं। और अब देखिए ये एक एक करके पूरे सामान को लोडर यहाँ लाया गया क्योंकि यहाँ से ये एविडेंस के तौर पर इनको दिक्कतें जरूर हो रही हैं। और इनकी ये देखिए इनको सील करके यहाँ से भेजने का प्रयास किया जा रहा है। ये एक एक करके कहाँ से इतनी दूर से, देखिए मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा रवि से, देखिए कैसे इसको क्लोज करके दिखाइए कहाँ से, क्योंकि ये सड़क के उस तरफ खेत के एक किनारे दूसरे के जो एविडेंसेस हैं इनको इन बोरियों में रख के यहाँ से ले जाया जा रहा है। और ये पुलिस के ये जवान हैं जो इन सबको एक एक करके देखिए यहाँ रखा जा रहा है और इनको यहाँ से एविडेंस के तौर पर रख के भेजा जाएगा। और हम अगर बात करना चाहेंगे सर जहाँ मौजूद हैं, सर क्या चीजें हैं सर ये आप प्लीज बताएंगे सर? एविडेंस एविडेंसेस के तौर पर इनको रख रहे हैं।
चप्पल जूते हैं बस।
तो ये देखिए घटना के पास से जो है यहाँ पुलिस के लोग रहे, इनका कहना है इनको यहाँ से घट करके पुलिस लाइन रखा जाएगा क्योंकि मुकदमा जब लिखा जाएगा उसमें कहीं ना कहीं इन चीजों का भी लिखा जाएगा क्योंकि एविडेंसेस हैं इनको कलेक्ट किया जा रहा है और अब यहाँ से इसको ले, ले जाया जाएगा। रवि गुप्ता के साथ अमित गंजू, न्यूज़ एटीन फुलरई।